हलो, मैं आँ आपको पहला नहीं स्खिजोफ्रेनिया, मतलब शक्क की बिमारी इसके बारे में जानकरी देने वाला हूँ अब इसके साथ-साथ विए बिमारी बड़ती है तो तो इसके नेच जले जाती, पिर अपने नहीं बड़़ करते रहे तो इसको लगता है कि ने वह जहां काम करता है कक्चिरी में वहाँ प्यूब कर रहे है, वह इसको मार दालेंगे, वह कंप्लेर्ट करने वाले हैं, इसकी तो बाहर जाना ना बंद कर देता है, घर में छुपके छुपके रहता है, किसी मिलेगा नहीं, उसको ऐसा डर लगे रहता है कि लोग अपने खिलाफ है, और कुछ ना कोई मुझे हो जाए, वासा डरके मारे पीछे देखेंगा, और वो देगा कोई अपना पीछा तो नहीं कर देखना नहीं, और एकदम ऐसा उसका मतलब देखना भी जाता है, तो उसका बाल बड़े है, गाड़ी बड़ी ही है, तो इस तरह का है लगता है कि उसको बुस्त भी हुआ है, फिर सब भूलने के लिए कभी वो एककी शराब पिना भी चलू कर देता है, और शराब का आदी मारा पिट कर देगा, जगड़ेंगा, और यदि उसको लगता है कि अपना मतलब भाजवाला या पड़ोसी अपने घर में आके अपने उरत के साथ में संबन रखता है, तो उसको जाके जगड़ेंगा, विला ऐसे अलग-अलग हरकते वो करते रहता है, यह जो बीमारी इसक इसका इलाज है, जितना जल्दी इलाज करोंगे, उतना जल्दी वो अच्छा होने की संबाव है, और होता क्या है कि घर के लोग यह बुलते है, कि ने यह एट वड़ा शेकीला है, यह शक निकल जाएगा, उसका शक दून करने की कोशिश करते हैं, उसको समझाते हैं, और काफी अच्छे च्छी दौईयां भी आय हुए, मनोचिकिस्फक्यों पास में जाकि इसका इलाज करना, ने अगलते हैं, और दौईय से लेता नहीं है, उसको लगता कि ने दौईय पी कुछ भी मिला आया है तो दौईय में लुंगा नहीं, तो दौईय लेंगा नहीं, तो तो फिर उसको कभी-कभी injection देने पड़ेंगे, वो भी लेता नहीं है, तो इसको distraint करना पड़ेंगा, पकड़ना पड़ेंगा, इसका ilाज करना पड़ेंगा, injection देके, या फिर ultimately जब कुछ होता ही है, तो shock treatment देके, electro-convulsive therapy, ECT देके, इसका ilाज हम करते हैं, अब जब acute state में, अब बहुत गंभिर अवस्ता में, जब ये उसका ilाज हम करते हैं, तो दवाईयों से, जब बहुत ज़्यादा रहा, तो shock treatment से इसका ilाज होता है, और एक बार वो शांत होने के बाद में है, ज़रा समझ उसको आती है, फिर ज़रा विचार भी उसके शांत हो जाते है, तो उ उसके साथ में हम बातचीत कर सकते हैं, और वो जो सोच रहा है, वो कैसा illogical है, कैसा अवास तरीक है, ये उसको समझा के, साइको तरीपी देखे भी उसका ilाज होता है, इसमें च्छे महने से लेके सालबर तक दबाई लेना ज़रूरी है, ये लोग है पहले से ही जैसे ये पहले से उसका शकेला सवा है, तो पहले से उसको लोगों ने ठपा मारके रखा है, ये शकेला है, तो शकेला सवा के लोगों को ये बिमारी होना ज्यादा संभव है, तो इसलिए होता है कि शकेला सवा हो और ये बिमारी, ये लोगों को समझ में आती नहीं, तो थोड़ अभी उसके रेगुलर मतलब जो डेली रूटीन है, रोलमरा की जिंदगी में उसका थोड़ा भी गड़वड हो रहा है, थोड़ी सी गड़वड हो रही है, तो उसको मनोची की सक्रिप पास में जाके उसका हिलाज करना जरूरी है और ये पूरा अच्छी जिंदगी अपनी सकता है, हमरा है कि इस तरड़ा की बीमारी हैं तो इस जी पिशपर करना जरूरे, यह पूर कहा है यंदम का यह जरुँ आँ और ज़िदे का यह, जाम मेरा ओफ नुझ बहुता बप्रा efecto, उसका थनुझ में विदे का सब्कुन तो प्रेश्ट ए इसका डिलाज कराएं और स आप मुसे फेस्बूक को लाइक करो, मुदलब फेस्बूक फ्रेंड बनो, यूट्यूब चैनल को लाइक करो, हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट पे भी आपको अलग-अलग, मतलब काफी सारी जानकारी आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, और वो आप जाना से आदा प्रांसी बिमारी से वो मुक्त होना चाहिए, उसमारा मिशन है, उसमें आपका हाथ लग जाएंगा और आप हमारे पार्टनर बन जाएंगे, तो थैंक यू वेरी मच, थैंक यू. झाएंगे, तो झाएंगे, उसमें नाएंगे, तो थैंक यू.